लो बजट हाई इनकम, ना हीरो ना बड़ा बजट, सिर्फ कहानी के दम पर इस 3 करोड़ी फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर की ताबड़तोड़ कमाई। बॉलीवुड में कई ऐसी फिल्में बनी हैं जिसमें कहानी ही प्रधान रही है। बिना किसी हाई फाई बजट और बिना किसी नामी हीरो के सिर्फ कहानी के दम पर फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाया था। आज हम ऐसी ही फिल्म की बात करने जा रहे हैं जो 28 साल पहले रिलीज हुई थी और लोगों के दिलों को दहला गई थी। जी हाँ, असल कहानी पर बनी बैंडिट क्वीन ही वो फिल्म है जिसमें कोई हीरो नहीं, कोई मोटा तगड़ा बजट नहीं, सिर्फ एक दमदार कहानी थी जिसे काबिल कलाकारों ने बड़े पर्दे पर उतारा था। 1994 में रिलीज हुई शेखर कपूर निर्देशित फिल्म बैंडिट क्वीन में एक आम लड़की की चंबल की डकैत बनने तक की कहानी दिखाई गई थी। केवल 3.25 करोड़ के बजट में तैयार हुई इस फिल्म ने लोगों को इतना लुभाया कि बैंडिट क्वीन ने बॉक्स ऑफिस पर बजट पर 1 या 2 गुना नहीं बल्कि 6 गुना कमाई कर डाली थी। रिपोर्ट्स की माने तो बैंडिट क्वीन ने बॉक्स ऑफिस पर करीब 20 करोड़ की कमाई की थी। फिल्म बैंडिट क्वीन को बेस्ट फीचर फिल्म कैटेगरी में नेशनल अवार्ड भी मिला था। Famous film maker Shekhar Kapur ने फिल्म माला सेन की किताब Bandit Queen the true story of Phoolan Devi से इंस्पायर होकर बनाई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शेखर कपूर निर्देशित फिल्म में कुछ सीन्स ऐसे थे जिसको लेकर खूब बवाल भी मचा था। फिल्म की कहानी उस लड़की के इर्द गिर्द घूमती है जिसका सरेआम कुछ लोग गैंगरेप करते हैं, फिर वह लड़की बंदूक उठाकर डकैत बन जाती है और उन लोगों को मौत के घाट उतार देती है जिन्होंने उसके साथ गलत किया था। बैंडिट क्वीन फिल्म में सीमा बिस्वास ने phoolan devi का किरदार निभाया था। सीमा के अलावा फिल्म में निर्मल पांडे, आदित्य श्रीवास्तव, गजराज राव, सौरभ शुक्ला, मनोज बाजपेयी, रघुवीर यादव जैसे नामी कलाकारों ने अपनी अदाकारी दिखाई थी।
दोस्तों, ऐसे ही बॉलीवुड की तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you video को पूरा देखने के लिए।